Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज का व्लॉग होने वाला है Mapro Garden का। हम लोगों ने जस्ट एंटर किया है Mapro Garden में, जो कि महाबलेश्वर में है। और यहाँ पर आते ही जो है ये कुछ फोटो सेशन के लिए जगह दिख गई। ये नहीं, काफ़ी सारी जगह है गाइस, आगे आगे तो वीडियो में आप लोगों को पता ही चलेगा। पता नहीं क्या बात कर रही थी मैं, किस एक्शन में। यहाँ पर ये लोग चलो फोटो के लिए निकल ही गए, क्योंकि इन लोगों को फोटो निकालने का बड़ा ही शौक है मेरे जैसा। फिर यहाँ पर जो ये फ्लावर्स वगैरह देख के तो आपका भी मन हो रहा होगा, है ना, यहाँ पे फोटो कितने अच्छे आएगी, वीडियोस कितने अच्छे आएगी। सब लोग यहाँ पे फोटो ही शूट कर रहे थे क्योंकि इतना अच्छा नज़ारा जो था। और फिर हम लोग जा रहे थे हमें रेस्टोरेंट की तरफ, जहाँ पर डाइनिंग एरिया वहाँ पे तरफ, क्योंकि हम लोगों को खाना था सैंडविच यहाँ का और आइसक्रीम। पिज़्ज़ा भी खाना था बट पिज़्ज़ा नहीं हो पाया क्योंकि सैंडविच ही इतना खाया। ये देखो, ये बहुत बढ़िया लगा। ऐसे बहुत सारे काफ़ी काफ़ी पॉइंट्स हैं जहाँ पर जो है वो काफ़ी अच्छा फोटोज़ आ सकते। तो यहाँ पर कुछ इस तरह से डाइनिंग एरिया था। And to be very honest, यहाँ पर ना मुझे बहुत ठंड लग रही थी क्योंकि फोर फाइव ओ क्लॉक हो चुके थे ऑलमोस्ट, और यहाँ पर जो है ना अभी ठंड चालू हुई थी, इसलिए काफ़ी ज़्यादा ठंड ठंड भरा मौसम लग रहा था। यहाँ पर ये लोग कुछ गप्पे लड़ा रहे क्योंकि ये जस्ट बिलिंग करके आए हैं। और यहाँ पर देखो मैं ठूस ठूस के खा रही हूँ। और एक मज़े की बात है ना, यहाँ पर जैसे सैंडविच के साथ वेफर्स मिलते हैं, वहाँ पर सैंडविच के साथ ना हमें पोटैटो फ्राइज जो होते हैं ना वो मिले थे स्टिक्स, तो वो बहुत अच्छी लग रही थी। एंड गाइस ट्रस्ट मी, यहाँ का सैंडविच अनबिलीवेबल, मतलब इतना यम्मी, मैंने कभी ज़िंदगी में नहीं सोचा था कि इतना यम्मी सैंडविच हो सकता है। मतलब इसके आगे तो सब सैंडविच फीके हैं गाइस। ये ब्रेड भी इनकी तरफ से ही बनता है इनके फैक्ट्री में। और ये बाबा बाबा इनका ketchup, everything was delicious, pure, बहुत अच्छा।
Just just a moment.
और यहाँ की आइसक्रीम तो पूछो ही मत, इतनी ज़्यादा यम थी ना।
Creamy है, क्रीमी। वाह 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 भाई वाह।
मुझे ये क्रीम क्रीम बहुत अच्छी लगी, बहुत ओरिजिनल थी। ये देखो, ये क्रीम वाला जो टेक्सचर है बहुत दिखने में भी सुंदर लग रहा था और खाने में उतना ही ज़्यादा डिलीशियस लग रहा था। तो मैंने तो बहुत ठूस ठूस के खाई और बहुत मज़ा आया। कुछ थ्री हंड्रेड समथिंग रुपीज़ की एक सैंडविच आती है एंड अराउंड कुछ इसी प्राइस रेंज में जो है वो आइसक्रीम आती है, बट बहुत यम रहती है। और यहाँ पर ये देखो ना कितना ज़बरदस्त व्यू है ना फोटोज़ के लिए या फिर मस्त है वीडियोस के लिए, हमें तो बहुत अच्छा लगा। बहुत सारी प्लेसेस थी यहाँ पे, मतलब बहुत सारी ऐसी जगह थी, स्पॉट्स थी, बट हम लोग पूरा नहीं कवर कर पाए क्योंकि हम लोग काफ़ी लेट आए थे और आगे भी हमारा कुछ प्रोग्राम था इसीलिए। बट मज़ा आया, बहुत अच्छा लगा और खा के तो इतना ज़बरदस्त अच्छा लगा ना गाइस कि पूछो मत। फिर हम लोग आ गए इनके शॉपिंग सेंटर जहाँ पर इनके जैम एंड ऑल सब कुछ मिलता है, फिर चॉकलेट्स वगैरह।
बहुत सारे ऑप्शंस थे। तो यहाँ पर जो है हमने हमारी ट्रॉली ली थी और मैंने भी बहुत सारा ढेर सारा सामान लिया था गाइज़ यहाँ पर। मतलब हम सोचते हैं कि कहीं ट्रिप पे जाएँगे तो हमारा बजट अगर हम कुछ एक्स वाई जेड पकड़ रहे हैं तो वो ऐड ही और हो जाता है, लेस कुछ नहीं होता। मतलब शॉपिंग वॉपिंग पकड़ के तो बजट और ही ज़्यादा कुछ होता है। ये हमने चॉकलेट भी ली थी, एक गवा वाला फ्लेवर लिया था और एक अलमंड वाला। ये चॉकलेट भी इतनी यम थी ना गाइस, अगर आपको ये पैकेट दिखता है ना तो आप डेफिनेटली लो। इतनी ज़बरदस्त चॉकलेट थी, ऊपर से चॉकलेट की कोटिंग, ये बहुत यम था, मुझे बहुत यूनिक और अच्छा लगा, इसलिए मैंने दो फ्लेवर का लिया। और बाकी लोगों ने भी, हम जितने भी लोग थे हम सबने मिलके three four four five thousand तक यहाँ की शॉपिंग की। फिर यहाँ पे कोई जूस वगैरह जो भी थे ना गाइस वो इतने अच्छे थे। फिर मॉकटेल्स वगैरह बहुत अच्छे थे और फ्री में आप टेस्ट भी कर सकते हो, उसके बाद आप ले सकते हैं। तो काफ़ी सारे फ्लेवर्स थे, तो इन्होंने मोजिटो वगैरह ले लिया था। मैंने भी एक पाइनएप्पल फ्लेवर का लिया था जो कि अभी घर पे पड़ा हुआ है, लेकिन मैं एक भी बार पिया नहीं। वहाँ पे मिल्क के साथ बहुत अच्छा लगा, मिल्क और पानी के साथ दोनों के साथ भी आप पी सकते हैं। मतलब हर एक फ्लेवर का अलग अलग होगा। बट उन्होंने, मैंने जो लिए उसमें उन्होंने ये मुझे टिप्स एंड ट्रिक्स बताई। फिर हम लोग और घूम रहे थे कि क्या क्या लिया जाए, बहुत सारे ऑप्शंस थे ना गाइज, तो समझ नहीं आ रहा था कि क्या लेना है क्या नहीं लेना है। बट सबने बहुत मन से ही शॉपिंग की, क्योंकि ये सारी चीज़ें तो मुंबई में मिलने वाली है नहीं, और मुंबई में मिलेगी तो भी कॉस्टली मिलेगी, क्योंकि ये तो फैक्ट्री का है, तो यहाँ पर रिजनेबल प्राइस में मिलेगी। तो यहाँ पर ये देख रहे हो जी, जो मतलब चोको चिप्स वगैरह या फिर आइसक्रीम में वो जो क्रीम डालते हैं ना ऐसे ऐसे करके, वो वाली भी थी। हर एक चीज़ थी गाइस, मुझे तो बड़ा ही मज़ा आया। पता नहीं मैं क्या बोल रही हूँ, किसका, हम लोगों का ऐसे ही झगड़ा चालू रहता है दिन रात, तो ऐसे ही कुछ ना कुछ बात हो ही रहेगी, इसलिए मैंने ऐसा कुछ कर दिया मुँह। फिर यहाँ पर सब लोग कुछ ना कुछ देख रहे हैं, मैं बात कर रही हूँ, क्या बात कर रही हूँ अभी मुझे भी याद नहीं है, मैं भी कुछ लेने का ही बात कर रही हूँ। मैंने और जाम जाम तो नहीं लिया, मुझे जाम बिल्कुल नहीं पसंद, बट केचप लिया, क्योंकि केचप का जो इनका बाप रे टेस्ट मतलब बहुत यम है, बहुत प्योर है। ऐसा नहीं कि कोई भी केचप ले लो और इनका केचप ले लो, मुझे तो इनका बहुत पसंद आया। बाकी तो आप पे डिपेंड है आपको किसका केचप कैसा लगता है। फिर गाइस यहाँ पर चॉकलेट्स थे, वो जो फलेरो चॉकलेट्स आते, ये भी तो इन्हीं का ब्रांड है, तो वो थे। फिर ये वाला ये वाला लिया मैंने, देखो ये प्रथमेश ने पकड़ा है ना, ये मेरा ही है। और फिर बाकी किसी ने नहीं लिया, मैंने लिया, मुझे बहुत पसंद आया इसलिए, क्योंकि यहाँ का जो है ना वो अच्छा नहीं लगा। <laughs> और फिर ये बहुत सारे, ये फिर देखने के बाद मेरे को याद आ गया कि यार ये तो ना जूस वाले वगैरह इनके पास भी रहता है यही वाला, तो वो जो फालूदा या फिर कुछ भी बनाते हैं ना तो उसमें यही सारे इंग्रेडिएंट्स डालते हैं। बट मैंने दो इंग्रेडिएंट्स लिए और अगर पसंद भी आते हैं तो बाद में तो ये लोग लोकल ही है यहाँ के, इनको बोल सकते हैं कि लेके आओ। यहाँ पर ना टेस्ट कर रहे थे हम। शायद ही एक स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का है और एक पाइनएप्पल मुझे पाइनएप्पल फ्लेवर का बहुत अच्छा लगा। ये देखो चॉकलेट जेली वाली। <laughs> बहुत ही अच्छी अच्छी चॉकलेट्स है कलरफुल चॉकलेट्स है। और फेलर चॉकलेट भी ऊपर है बट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉबेरी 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 हो रही थी। मतलब महाबलेश्वर जाओ और आपका दिल स्ट्रॉबेरी स्ट्रॉबेरी ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। ये मैंने खुद फील किया है। आगे के व्लॉग में तो आपको स्ट्रॉबेरी का खेत दिखाने वाली हूँ गाइस में, जो कि हमारे फ्रेंड का ही है। तो या I hope कि आज का व्लॉग आपको अच्छा लगा। और ये जो गवा वाला एक आ, कुछ जेली टाइप का है।